आज ये वीडियो सिर्फ आपके लिए 101 परसेंट आपको आज इस वीडियो में French fries crispy and tasty बनाने का एक ऐसी टिप दूंगी जिसकी वजह से आपके french fries एकदम क्रिस्पी हो। जिसके लिए मैंने चार आलू लिए थे, वो भी बड़ी बड़ी साइज़ के, जिन्हें मैं अच्छे से छील दूंगी, उनका छिलका अच्छे से निकाल लूँगी। आप देख सकते हो मैंने सभी आलू को छील रही हूँ। उसके बाद ना मैंने अच्छे से कट कर लूँगी। बड़ा छोटा आप आपके हिसाब से देख सकते हैं। मैंने अच्छे से ना पीसेस में कट कर लूँगी। फिर ना मैं इसे अच्छे से वॉश कर लूँगी। आप देख सकते हैं मैं ठंडे पानी से वॉश कर रही हूँ क्योंकि ठंडे पानी के अंदर एब्जॉर्बमेंट ज़्यादा होती है। उसके बाद मैं एक कपड़ा लूँगी। आप देख सकते हो, और कपड़े की मदद से ना, एक कॉटन के कपड़े की मदद से उसे अच्छे से मैं पोंछ लूँगी। इन्हें अच्छे से हम लोग सूखा कर लेंगे। उसके बाद ना मैंने ना कढ़ाई ली थी, इसमें मैंने तेल डाला था। तेल के अंदर हम इसे अच्छे से तल लेंगे। इन्हें ना छः से सात मिनट तक एकदम ना नॉर्मल फ्लेम पे हमें तलना है। आप सोच रहे होंगे इतने कच्चे कच्चे क्यों निकाल लिए, क्योंकि हमें वापस से दोबारा और तलना है। यही एक ट्रिक होती है वापस से तलने की। आप देख सकते हो इसके वजह से ना हमारा जो french fries है एकदम क्रिस्पी होगा, टेस्टी होगा। ये वीडियो मैंने HEBBARS KITCHEN से ली थी, जो बहुत ही अच्छी कुक है। जब तक कि हमारे french fries गोल्डन ब्राउन होते हैं तब तक कि हम उन्हें अच्छे से निकाल लेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe to my channel. और इसके अंदर हम कुछ मसाले डालेंगे, जैसे हमारे लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच नमक, जिन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे, इंजॉय करेंगे और खाएंगे। अगर आपको ऐसे वीडियोस देखना चाहते हो तो please subscribe to my channel and thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में। Tata, bye bye, miss you.